ईजीएम, आगे आते हैं ईजीएम। सर ईजीएम क्या होता है? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग। ये मीटिंग कब बुलाया जाता है बताना जरा? साल में कभी भी बुलाया जा सकता है, ये हर साल का कोई ऐसा स्पेसिफिक डेट नहीं है, जब आपको लगता है कि कुछ डिस्कस करना है तो बुलाया जा सकता है। मीनिंग क्या कहता है? All general meeting other than annual general meeting, मतलब एनुअल जनरल मीटिंग को छोड़ दीजिए, उसके अलावा जितने भी मीटिंग होंगे उसको क्या बोलेंगे हम? ईजीएम बोलेंगे। सिंपल सी बात है डेफिनेशन। सर when और बाय हुम, देखिए मैं यही समझा दूँगा। When by हुम कहता है extra ordinary general meeting may be called under the following circumstances. Board बुला सकती है, बोर्ड के बाद बोर्ड ऑन द रिक्विजिशन, मतलब बोर्ड आदेश दे सकता है जिसको, उसके द्वारा, बाय रिक्विजिशन होल्डर के और ट्रिब्यूनल, यानी या बोर्ड बुला सकती है, by board, by the board on the requisition, board के कहने के ऊपर जो भी चाहे बुला सकता है। जैसे मान लेते हैं किसी कंपनी सेक्रेटरी को बोला यार मीटिंग कॉल कर दे, तो वो भी बुला सकता है, ये मेंबर बुला सकता है, और बाय द ट्रिब्यूनल यानी लॉ भी बुला सकता है, गवर्नमेंट भी बुला सकता है। तो ये सभी लोग इस मीटिंग को बुला सकते हैं। और एक मजे की बात मान लेते हैं मेंबर ने बुलाया, मेंबर ने मीटिंग बुलाया तो डायरेक्टर को बोलेंगे भाई मीटिंग बुला रहे हैं, तूने तो बुलाया नहीं, अब हम मीटिंग बुला रहे हैं। डायरेक्टर पूछेगा किस बात की मीटिंग, बोला वो नहीं बताएँगे, वो तो हम मीटिंग के अंदर ही बताएँगे, और तू मीटिंग बुलाने का मुझे क्या कर, स्पेस दे दे एक बार। यानी जो मेंबर है और मेंबर का कंसर्न कितना, वन टेन, दस परसेंट पावर है, अगर दस परसेंट शेयर है तभी कर सकते हो ऐसे, दस परसेंट शेयर है, आपने डायरेक्टर बोला डायरेक्टर मीटिंग बुलाना है, बता कहाँ बुलाना है, कहाँ रजिस्टर ऑफिस है। डायरेक्टर ने बोला किस बात के लिए मीटिंग बुलाना है, बोला मैं नहीं बता रहा। तो डायरेक्टर ने बोला फिर मैं भी नहीं बता रहा। बोला कोई बात नहीं, मत बता कहाँ बुलाना है, अब जो शेयर होल्डर है वो खुद जगह ढूंढेगा और मीटिंग बुला लेगा, सभी को नोटिस देगा, और यहाँ पे 21 क्लियर डेज नहीं चलने वाला, सभी को नोटिस देके बुलाएगा और बुलाने के बाद डिस्कस करेगा और बोलेगा ये डायरेक्टर फ्रॉड है, बहुत सारा फ्रॉड कर रहा है, इस तरीके से बातें चल रही है। मीटिंग खत्म, अब मीटिंग में खर्चा हो गया, एक मीटिंग में लाखों रुपए खर्च होते हैं, ऑडिटोरियम बुक करना, खाना पीना, इतने मेंबर, खर्चा हो गया। अब इस खर्चे की भरपाई लॉ कहता है कि भाई शेयर होल्डर तुमने अच्छे काम के लिए मीटिंग बुलाई, ये खर्चा किससे लो, कंपनी से लो, कंपनी को ये सारा खर्चा देना पड़ेगा। कंपनी कहता है भैया ये सारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की वजह से हुआ, कंपनी किससे ले लेगी जाके, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से सारा खर्चा ले लेगी जाके। तो ये सभी वो मेंबर हैं, वो लोग हैं जो कि मीटिंग को बुला सकते हैं। पहला देखते हैं बाय बोर्ड, छोटे छोटे से पॉइंट है।
When the director have a transit some immediate, कोई भी ट्रांजैक्शन, ट्रांजेक्ट मतलब मतलब कोई भी ट्रांजैक्शन करना, immediate business they can not wait next annual general meeting. मतलब डायरेक्टर को लग रहा है यार अभी बताना बहुत जरूरी है शेयर होल्डर को, जल्दी से जल्दी बुलाते हैं, एनुअल जनरल मीटिंग तो छह महीने बाद है, इतना थोड़ी रुकेंगे, बुला लिया जाए, तो डायरेक्टर मीटिंग कॉल कर सकता है। The board of director of company may call the meeting whenever think need fit. जब लगता है कि भैया बुला लेना चाहिए, वो क्या करेगा, बुला लेगा। चलिए सर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने बुला लिया, अब मेंबर की बारी आ गई। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो नॉर्मल बुला लेता है, कहता है the board of director may also call extraordinary meeting on the requisition of the given member. यानी मेंबर बोलता है डायरेक्टर मीटिंग बुला। एक तो हो गया डायरेक्टर को लगता है भाई बुला ले, अब उल्टा हो गया, मेंबर को लगता है कि मीटिंग बुलाना है, तो मेंबर किसको बोलेगा कि भाई मीटिंग बुला ले। लेकिन हर मेंबर के पास इतनी पावर नहीं है जो डायरेक्टर को बोल दे जा मीटिंग बुला ले। उस सिचुएशन में in case of company having share capital, member के पास वन टेंथ, वन टेंथ का मतलब दस परसेंट वोटिंग पावर होना चाहिए। कहता है in case having share capital है, member holding not less than one tenth of the paid up share capital of the company carrying voting right regarding the matter. मतलब मीटिंग बुलाने के लिए आपकी हैसियत होनी चाहिए, और कितनी हैसियत, दस प्रतिशत शेयर होना चाहिए। कुछ कुछ कंपनी में ना शेयर भी नहीं होता। कहता है in case of the company having share capital, कहता है not having, sorry not having share capital, member और member holding at least one tenth of the voting power. यानी कहने का मतलब भैया दस प्रतिशत आपके पास कंपनी के अंदर वोटिंग राइट्स है, तो अकेला व्यक्ति भी मीटिंग को बुलवा सकता है, किसके थ्रू, डायरेक्टर के थ्रू। ठीक है। Matter of such consideration which the meeting called shall not be stated requisition and the matter along with the consider meeting requisition. Requisition का मतलब है यहाँ पे बुलाना कि भैया बुला लो। Must duly sign by the requisition of the deposit registered office. और ये जो मीटिंग बुलाया जाएगा सबको साइन करके रजिस्ट्रार को बताएँगे कि भैया इस बार किसने बुलाया है, मेंबर ने बुलाया, डायरेक्टर ने नहीं बुलाया। The board of director proceeds call meeting. Board of director बोलेगा ठीक है भाई तेरी बात मान गए, बुला रहे मीटिंग, चिंता मत कर। Consideration of the matter notice by required 21 days. Board 21 days का नोटिस देगा कि भैया आ जाओ, वही क्लियर डेज का। The deposit of requisition as registered office of the company, the meeting must held by the director on the day not later than 45 days. यानी जब से उसने बोला कि भाई बुला दे मीटिंग, तो तुम 45 दिन के अंदर बुलवा दो। ऐसा नहीं कि भाई मैं मना कहां कर रहा हूं, बुला लेंगे 2025 तक, मना थोड़ी कर रहा हूं मैं, बुलाऊंगा मीटिंग। उसने लॉ ने क्या कर दिया कि must held by the director on the day not less than, मतलब जो गैप होगा, कहता है not less later than 45 days From the date of deposit requisition, यानी जिस दिन उसने रिक्विजिशन दिया डायरेक्टर को उसके 45 दिन के अंदर। अब देखिए, अब डायरेक्टर बोल रहा है मैं नहीं बुलाऊँगा, तब कौन बुलाएगा? मेंबर बोलेगा मैं खुद ही बुला लूँगा। On default of director call the meeting within 45 days. Director बोला मैं नहीं बुला लूँगा, उसने नजरअंदाज कर दिया। Deposit the requisition meeting may be called by requisition themselves, वो खुद ही बुलाएगा विद इन अ 3 मंथ, 3 महीने के अंदर मेंबर खुद बुला लेगा। Requisition, requisition shall not be allowed hold meeting after expiry of 3 month. और फिर मेंबर ने भी थोड़ा सा ढिलाई कर दी और 3 महीने के बाद सोच रहा है अब बुला लेते हैं, डायरेक्टर तो बुला नहीं रहा, तो नहीं बुला सकते हो। 45 दिन के अंदर डायरेक्टर बुला रहा है, डायरेक्टर ने आपकी बात नहीं सुनी, 3 महीने के अंदर अंदर member can call meeting, member फटाफट क्या करेगा, मीटिंग बुला लेगा। After the expiry of 3 month the date of deposit of requisition of except a meeting by duly within a 3 month requisition. मतलब कहने का मतलब है सर 3 महीने के अंदर मीटिंग बुला लेगा वो। अब requisition shall call meeting same manner, कैसे बुलाया जाएगा? Same manner as a possible at meeting जो कि कॉल्ड होता है board of director. Notice of such meeting given same manner, उसी मैनर से दिया जाएगा। If the registered not made available then they hold meeting anywhere else requisition shall be. अगर रजिस्टर्ड ऑफिस के पास हमारा स्पेस नहीं है तो हम कहीं भी मीटिंग कर सकते हैं। शैल बी एंटायर्ड क्लेम, और ये क्या करेगा, सारा का सारा एक्सपेंस जितना भी हुआ होगा calling of the meeting company से क्लेम करेगा, और the company shall be entitled to the indemnity, मतलब उससे जो डायरेक्टर है उससे सारा का सारा खर्चा क्लेम कर लेगा। तो ईजीएम कितनी तरीके से, 4। एक तो डायरेक्टर खुद बुला लेगा, दूसरा शेयर होल्डर बोलेगा डायरेक्टर तू मीटिंग बुला ले, लेकिन शेयर होल्डर के पास क्या होना चाहिए, 10% वोटिंग राइट। अब डायरेक्टर को कितने दिन में बुला लेना है, 45 दिन में। डायरेक्टर फेल हो गया, अब शेयर होल्डर बोलेगा मैं खुद ही बुला लूँगा। अब कितने दिन में, 3 महीने के अंदर, लेकिन स्टार्टिंग से 3 महीने काउंट होंगे जिस दिन से रिक्वेस्ट दिया है। ऐसा नहीं कि 45 दिन के बाद 3 महीने काउंट करो, स्टार्टिंग से 3 महीने। और मीटिंग बुलाने कहाँ, ऑफिस और जो भी एरिया आसपास, जैसे कि प्लेस में हमने देखा वहाँ बुलाएँगे। और इसके खर्चे कौन देगा, कंपनी। और कंपनी किससे ले लेगा, कंपनी सारा का सारा डायरेक्टर से ले लेगा। ठीक है, आगे बाय ट्रिब्यूनल, भाई अब लास्ट है ये। ट्रिब्यूनल का मतलब क्या है, law. The tribunal may also under certain circumstances call hold the conduct the meeting. मतलब गवर्नमेंट को अगर रियलाइज होता है कि सर आपकी कंपनी में फ्रॉड चल रहा है तो गवर्नमेंट भी मीटिंग बुला सकता है। ट्रिब्यूनल का मतलब गवर्नमेंट मान के चलना आपका। When it is when it is Sir surrender of share syllabus में अभी ये देख लेते हैं पहले। कहता है कब बुलाया जाएगा, when it is to call meeting of the company manner which the meeting company may be called, मतलब उसी मैनर में मीटिंग को बुलाएगा वो भी जैसे कि पहले बुलाया जाता था। When it is not possible, अगर उस मैनर में बुलाना पॉसिबल नहीं है, conduct the meeting of the company in the prescribe by the act, जो इस एक्ट के अंदर प्रिस्क्राइब है उसके अकॉर्डिंग बनाया जाएगा। आर्टिकल में जो बताया गया एसोसिएशन ऑफ द कंपनी उसके अकॉर्डिंगली मीटिंग बुला लिया जाएगा। अब आगे देखिए, ध्यान दीजिए, the tribunal may also give direction modification, और ट्रिब्यूनल मीटिंग में बुला के क्या बातें करेगा, वो डायरेक्शन दे सकता है, modification supplement of the operation of the provision of act और article of association relating to the calling holding conducting of the meeting. मतलब गवर्नमेंट मीटिंग बुला के जो कंपनी के अंदर गड़बड़ी है उसको डायरेक्शन दे सकता है कि इसको चेंज कर लीजिए आप, ये सही नहीं चल रहा। It may also direct the company even one member of the company present proxy shall be deemed to be, मतलब एक मेंबर भी है तब भी वो मीटिंग वैलिड माना जाएगा। The tribunal may be order to the calling holding and conducting the such meeting either on motion, अपनी मर्जी से बुला सकता है या किसी एप्लीकेशन किसी डायरेक्टर ने दिया है तब बुला सकता है, या एनी मेंबर। मतलब ऐसा तो नहीं है कि गवर्नमेंट को पता चलेगा कंपनी में फ्रॉड हो रहा है, किसी शेयर होल्डर ने गवर्नमेंट को क्या करा, एप्लीकेशन डाल दिया, भाई फ्रॉड हो रहा है वहां पे, फिर वो आके बुलाएगा। तो ये कौन हो गया, मेंबर के थ्रू। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है पांच छह, एक डायरेक्टर बीच लड़ाई हो गया, बोला भाई मैं तो गवर्नमेंट को बोल रहा हूँ तू फ्रॉड कर रहा है, तो डायरेक्टर भी ऐसे कर सकता है। या फिर गवर्नमेंट को लगता है यार अब हमें खुद ही बुला लेते हैं, तो खुद बुलाने का मतलब क्या होता है हमारा यहाँ पे, ऑन मोशन, अपनी मर्जी से, या एप्लीकेशन एनी डायरेक्टर दे दे, या फिर एनी मेंबर के कहने पे मीटिंग बुलाया जा सकता है। तो अभी तक हमने क्या देखा, प्रॉपर अथॉरिटी, नोटिस वगैरह, एक क्लास और लेगा ये तो, चलो ये मैं कल रिकॉर्ड करूंगा। अभी तक हमने क्या देखा फटाफट से देख लेते हैं। सर मीटिंग क्या होता है, जब बहुत सारे शेयर होल्डर किसी चीज पे डिस्कस करने के लिए कंपनी से इकट्ठा होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, मीटिंग। मीटिंग के अंदर हमारा, अगर हम मीटिंग की बात करें तो कौन-कौन से इस चैप्टर में पढ़ेंगे, एजीएम, ईजीएम और हमारा नोटिस, और नोटिस के बाद रेजोल्यूशन भी हम इसके अंदर देखेंगे। मीनिंग बता दिया मैंने आपको। सर काइंड दो तरीके का होता है, ईजीएम और एजीएम। इसके बाद अगर एजीएम कर रहे हो तो आपको उसका मीनिंग आना चाहिए, इसकी स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट। मीनिंग क्या है कि हर एक साल के फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद छह महीने के अंदर हो जाना चाहिए, नई कंपनी है तो नौ महीने के अंदर हो जाना चाहिए। रिक्वायरमेंट, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इस मीटिंग को बुलाएगा।
इसके बाद अथॉरिटी कन्वे, इसमें भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ही अथॉरिटी होता है कि कन्वे करेगा। प्लेस रजिस्टर्ड ऑफिस में करेगा, लिस्टेड और अनलिस्टेड का डिपेंड करता है। नोटिस 21 दिन का नोटिस मिल जाना चाहिए। एनुअल जनरल मीटिंग डिफॉल्ट हो गए तो 1 लाख रुपए की पेनल्टी और 5000 रुपए पर डे एवरी डायरेक्टर के ऊपर फाइन लगेगा। एनुअल जनरल मीटिंग एजीएम, जो मैंने बातें बताई वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ था। अब बात करते हैं हम किसका, ईजीएम। ईजीएम क्या होता है डेफिनेशन में, तो sir general annual general meeting को छोड़ के जितने भी मीटिंग होते हैं सभी को क्या बोल देते हैं, ईजीएम बोल देते हैं। कौन बुलाएगा इसको? बोर्ड बुला सकता है। भाई जरूरत लग रही है मुझे कि आपकी मीटिंग को बुलाना है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मीटिंग बुला लेगा। और कौन बुला सकता है? मेंबर। मेंबर किसको बोल सकता है? डायरेक्टर को। लेकिन मेंबर की हैसियत कितनी होनी चाहिए? 10% कंपनी के अंदर। तो वो बोलेगा डायरेक्टर मीटिंग बुला। अब डायरेक्टर को कितने दिन के अंदर मीटिंग बुला लेना है? 45 दिनों के अंदर डायरेक्टर को मीटिंग बुलाना है। डायरेक्टर फेल हो जाएगा तो कौन बुलाएगा मीटिंग? मेंबर खुद बुला लेगा मीटिंग। कितने दिनों के अंदर? 3 महीने के अंदर अंदर मीटिंग को बुला लेगा। और उसके अंदर जो भी खर्चा वर्चा होगा वो किससे कवर कर लेगा? कंपनी से कवर कर लेगा। और कंपनी किससे कवर कर लेगा? डायरेक्टर से कवर कर लेगा। इसके बाद अगला कौन बुला सकता है हमारा? ट्रिब्यूनल। ट्रिब्यूनल कब बुलाएगा? उसकी खुद की इच्छा हो, कोई मेंबर कंप्लेंट कर दे, कोई डायरेक्टर कंप्लेंट कर दे तो मीटिंग बुला लेगा और उसको बोलेगा जो भी गलतियाँ उसको सुधारिए, नहीं तो फिर फाइन वगैरह का प्रोविजन है। तो ये था हमारा कुछ एक पॉइंट जिसके अंदर से एनुअल जनरल मीटिंग का आएगा। अब क्वेश्चन पता है कि एनुअल जनरल मीटिंग से किससे आता है? नोटिस को एक्सप्लेन करिए, कोरम क्या होता है ये बताइए, प्रॉक्सी क्या होता है ये बताइए। तो इनके ऊपर डेडिकेटेड क्वेश्चन आ जाता है। अब नोटिस भी पोस्टल वैलिड से भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक मोड से भी हो सकता है, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है।